है लो स्टुरेंट्स मैं लोकेता नाजावत शिल्ययंवाई इंस्टूर्ट के यूटूब चैनल पे एक बार फिर से आपकर सुखत करता हूं दियर इस्टूरेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं को यूलिविया का लेक्चर नम्र फ्री जो क्लास 9 तो 10 के लिए common lecture होगा अगर आप लोगों ने अभी तक लेक्टर नमर वन लेक्टर नमर टू नहीं देखा है तो पहले लेक्टर नमर वन लेक्टर नमर टू जाके देखिए उसके बाद में लेक्टर नमर 3 देखना स्टार्ट कीजिए तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आज का हमारा आईजरिटा क्या है आज हम कोर कोर से टोपिक्स पढ़ने माने हैं आज हम सबसे पहले बढ़ेंगे जीरो ओफे पॉलियों में अथार्थ भॉपद के सुन्यक का क्या मतलब होता है और फिर इसके चार पास अच्छे अच्छे के करके देखेंगे इसके बार में हम कुछ अच्छे केस्ट भी करके देखेंगे जो कि एंटी एसी लेवल के होंगे या बोर्ड पे आने वाले केस्ट हो सकते हैं और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो अब हम सबसे पहले देखते हैं जीरों के पॉलिनल का क्या मतलब होधा है तो देखो कि यहाँ में पास PX University q invincible c क्पर सब्घुम Arias की बेज़िव सब्सेपसों सब्सक्राइट इक ये start अगर हमको 2013 हमें प्राइट खिता सब्सक्राइगे daily कि एस चारािट टरर इससे प्राइट जिसका एक जीरो चैलाएगा पता, जिसका एक सुन्या चैलाएगा, तो सुन्या का मतलब क्या होता है, simple language मैंसे समझ सब्सक्राइब की कोई वह value, या वह मान जिसको लखने पे जो polynomial है, उसका मान यानि कि वह value कितनी मिल जाए, 0 मिल जाए, इसके दो examples में रिखे हैं यहां देखो, जैसे कि PX से polynomial दिया गाए, 2X minus 4, यहां अगर हम X बराबर 2 रखें, तो देखते हैं क्या होता है, P2 बराबर क्या है था, 2 multiplied 2 minus 4, यानि 4 minus 4 is equal 0, यानि कि हमारे को X बराबर 2 के उपर इस polynomial की value कितनी मिल गई, 0 मिल गई, इस तरीके से इस example के देखो, जैसे कि X बराबर 1 by 3 पे check करके देखते हैं, तो यहां क्या होगा, P1 by 3 की value कितनी है, 3 multiplied 1 by 3 minus 1, 3 से 3 divided होगा, ओपर 1 बचा, 1 minus 1 बराबर 0, तो यहां भी हमें 1 by 3 के उपर value कितनी मिल रही है, तो बोल सकते हैं कि यह भी PX बराबर 1 by 3 भी क्या होगा, PX बराबर 3X minus 1 वाले polynomial का एक 0 होगा, मतलब यह भी क्या है इसका एक सुन्या के, अधार इसका एक 0 होगा, तो सबसे पहले हमारे को कुन-कुन से पैसे questions यहां बन सकते हैं, तो इसके लिए क्या करेंगे, हम उसकी value निकाल के लिखेंगे, अगर हमारे को polyglomer की value कितनी मिल जाती है, 0 मिल जाती है, यानि कि सुन्य मिल जाती है, तो हम बोल देंगे कि वह उसका 0 है, अतार उसका 1 सुन्या की है, वर्ना सुन्या नहीं है, उसके बाद में हम क्या करेंगे, zero find करना सिखेंगे, वह हमें क्या करना था, पहले वाले time के question में क्या था, value देखे check करवाता था, है या नहीं, अब क्या करेंगा, तो उसके हम यहां पहले इस वाले lecture में के लिए linear के बात करेंगे, क्योंकि हमाने 9 वाले सलेबस में के वाल linear बढ़ा है, और जब हम 10 के लिए अलग से lectures बनाएंगे, अभी तो दोनों के लिए moments ही रिजए, तो अलग lecture में क्या होगा, हम quadratic वगेरा इन polynomial के भी zero find करना सिखेंगे, तो उसके बाद में हम देखते हैं, इसके बाद में एक question इस टाइका भी बनता है, कि वह zero आपको बोल देगा, कि dia wiring इतना इतना इसका zero है, और आपको polynomial भी देदेगा, तो उसमें कुछ चीज क्या करेगा, वह unknown कर देगा, मतलब कि अध्याद कर देगा, अभी जब हम questions करेंगे, अच्छे से समझ में आजाएं, कि हम क्या पढ़ने माले हैं, तो इसको इसको इस बाद कर लीजिए, फिर हम next slide पर चलते हैं, तो सबसे पहले हम, zero है या नहीं, यह चेक करने वाले questions करके देखते हैं, इसके अंदर कैसे solve करेंगे देखो, जैसे एक polynomial दे दिया, px बराबर x cube minus 6x square plus 11x minus 6, तो हमें चेक करके बताना है, x बराबर 1, 2 और 3, आर्दा 0, जो px और 9, यहनि कि इसके 0 यहनि क्या था सुन्यक है, या फिर नहीं है, यह हमें चेक करके बताना, तो हम क्या करेंगे, इन सभी value के उप़र, x के इन सभी value के उप़र, polynomial की value निकाल के देखेंगे, अगर polynomial की value कितनी आजाती है, 0 मिल जाती है, यह जो value j x की, वो क्या होगे, इसके सुन्यक कहोगे बना सुन्यक, नहीं होगे, तो सब्से तरह हम बन के यह value निकाल के देखते है, तो 12 माइनस 12 कितना आजा, 0, तो हम बोल सकते हैं कि, x पराबर 1 तो क्या होगा, इसका 0 होगा, अथा तो इसका इसका सुन्यक होगा, फिर 2 के पर value इटकाल के देखते हैं, तो देखो, 2 क्यूब माइनस 6 मुल्टिप्लाइट 2 स्कॉर इसका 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 0 होगा, आप इसी तरीके से x प्राबर 3 के उपर इसकी value फाइंड करके देखते हैं, देखो, 3 का Q, minus 6 multiply 3 square, 6 multiply 3 square, plus 11 multiply 3 minus 6, देखो 3 का Q क्या होगा, 3 को 3 बार multiply करेंगे तो 27 आएगा, फिर 3 का square करेंगे 9 आएगा, 9 को 6 से multiply करेंगे तो कितना आएगा, 54 आएगा, 11 को 3 से multiply करेंगे 33 आएगा, minus 6 होगा, तो देखो 27 और 33 यह कितना होगा, 60, और minus 54 और minus 60 कितना होगा, minus 60, यह कितना होगा, तो बोल सकते हैं कि एक्स बराबर 123, यह तीनों के तीनों क्या है, इस वाले polynomial के स्विन्यक है, अताथ इसके 0 होगे, अब हम, second वाले question को solve करके देखते हैं, याना क्या बोला है, verify करना है, जाज करके बताना है, कि एक्स बराबर minus 3, minus 2, 1, 2, यह क्या है, इस वाले polynomial के 0 है, यह वे check करके बताना, जाज करना है, तो अब इसको भी solve करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, P minus 3 पे निकाल के देखते हैं, इस वाले polynomial की value, तो क्या होगा, minus 3 की power 4, plus 2, multiply minus 3, power 3, minus 7, multiply minus 3, square, minus 8, multiply minus 3, plus, तो देखा, आगे इसको सोन करके, मैं यहां हिर देता हूँ, minus 3 की power 4 है, यानि कि minus 3 को 4 बढ़ा करने हैं, तो power कितनी है, even है अतराब सब हैं, तो जब minus minus को उगणा करोगे, तो last में कितना बन जाएगा, plus बन जाएगा, तो 3 की power 4 करोगे, तो वो कितना आएगा, 80, 1 आएगा, उसी तरीके से minus 3 का cube करोगे, तो power odd है, तो जब minus minus को इनको आपस में multiply करोगे, तो last में कितना मिलेगा, मिलेगा, और 10 को 3 बार multiply करोगे, तो 27 मिलेगा, तो 27 minus के को 2 से multiply करोगे, तो यह कितना बनेगा, minus का 50, ओन बन जायागा, उसी तरी के minus 3 का square करोगे, तो minus minus को plus हो या तो 24 होगे, और 24 फिर प्लस 12 हो गया, अब देखो माइनस माइनस वालों को सब को एक साथ एक कर लेते हैं, और प्लस वालों को सब को एक साथ एक कर लेते हैं, तो देखो 81 प्लस 20 कितना हो गया, 101 प्लस 4 कितना हो गया, 105 प्लस 10 कितना हो गया, 115 और 2, 117 माइनस, तो देखो यह कितना हो गया सबस्क्राइब करें एक इंस तो पर बीट करके देखें किया तो मैंने सूर कि पावर कितनी है तो मैंने इस थी पावर कितनी होगी 3 है 7 multiply minus 2 square minus 8 multiply minus 2 plus 12 तो इसके लिए बने पूट करते हैं देखो यहां पर पावर होई even है अथासर है तो सारे minus आपस में लास्ट उप्लस बन जाएंगे तो 2 की पावर 4 कितनी होगी 2 को 4 बाल multiply करोंगे तो 16 आएगा और यहां 2 की पावर 3 है तो इसकी value कितने आएगी पावर विसम है तो जब आपस में multiply करोंगे minus minus इनको तो क्या बनेगा लास्ट में minus का बनेगा और 2 की पावर 3 इतनी होगी 8 जाएगा और 8 को जब 2 से multiply करेंगे यह minus का 8 को 2 से multiply करेंगे तो minus का 16 आगा पिर यहमें देखू, माइनस का दो गाए पैस तो 4 आएगा और 4 को तो ही कहा है तो यह कितना चाहला चाहला। तो देखो 16-16 तो 0 हो गया, तो 16 और 28 हो गया, 28-28 ये भी कितना हो गया, 0 आगया, हैनि हम बोल सकते हैं कि X बनाबर-2 भी क्या होगा, इस वाले पूरी नोले रथाप इस वाले दोपत का सुन्य बोगा 0 होगा, अब हम इसकी वेलू माइनस 1 के उपर, नहीं, 1 के उपर भी फैं आगवाइस, 8 और प्लस बाहई गा प्लस, 12 देखो 16-0 गोैसा धेन कछ ने लिक साधीات है hone, कितना ओगया. 15 साथ मा माइनस 16 माइनस 16 य भी कितना आगया, अब हम इसकी वेली प्राइक ये गितना होगा, जीर्वारी थाय हो गया तो हम यहां बेना रखते हैं तो 2 की पावर कितनी होगी, 4 तो टायिक सोल कर देता हो, कितनी हैगी? 16 इएगी, फिर 2 की पावर 3 वह 8 हैगी फिर 8 को 2 से मैंटीप्लाइ करेंगे तो यह कितना हैगा, लस्का,ольसुष को आएगा,फिर 2 स्कॉयर करैंगे,ट चार आएगा,फिर 4 साथ से गुला करेंगे,गे तो और दो को आठ से गुणा करेंगे, तो यह कितना हैगा, माइनस का, 16 हैगा, और प्लस का बारा लास में, ऐसे किसे दियागा, तो देखो, माइनस का 16, प्लस का 16 बढ़ गया, और 12 और 16 यह 28 हो गया, और 28 में 26 माइनस करेंगे, जो 0 आगे, तो हम बोल सकते हैं कि x बराबर 2, यह क्या है, इस-वाले polynomial 0 होगा, तो यहा चारो के चारो क्या है, इस-वाले polynomial के क्या होंगे, सुन्यद बूση होगे, अठ अधाद 0 होंगे, यहां नोट को बsm moins ke लिए , फिर और आजी questionS रहते हैं कि इसके ओपर हम दो whole questions करके देखते हैं, फिर हम अगले breaking पहे जाएं तो देखो, क्या दिया वाया है, कि इस पोलिनोमियल है, यह वाला, इस पोलिनोमियल का जो जीरो होगा, मतलब इसका जो सुन्यक है, वो क्या है? तो सबसे पेले साल करते हैं, इसको सुन्न करने के लिए, इसका फीर लेते हैं, इसको सोल जोल करने के लिए इसका है, क्या आया रहा है यह si tradicc. सब्सक्राइब तो अब यह वाला जो एक्स की वेलू हम बोल सकते हैं कि यह क्या है अगर यह सब्सक्राइब इसकी वेलू कितनी बना देगा तो देखो अगर यह सुन्यक है तो मतलग पी 6 की वेलू की बरापर कर देते हैं तो हमें की वेलू अपने आप मिल जाएं तो देखो तो देखो इधर कितना आ रहा है माइनस का 12 हो जाएगा तो के की वेलू कितनी आठी है बारा तो यह हमारा एक केस्टन हमने कर लिए अच्छा केस्टन है तो देखो आगे है आगे क्या बुला है कि एकस्टरवर्ट इसफाले वाले उनका तो अधाना कि के की वेलू क्या होगा याशा क्या प्यास से है यह हम इंडाली तरीके से बोल दिया था कि है इसका फ्क होगा डीकितना मैं चाहिए कि है थेता है उक्तना सबतों तो जिसे सबाल दो आगे दगी जै कि पता है थे सब्सक्राइब करें ये संतंत्र हो दो भीगया को कि पनाइब बतना गारी Pers Harm स्कुर्ण प्लास के longta f9 कि टील होना चाहिए अन्हाइश 350 दीच तो इसके यह two time कट गया, minus 11 multiply, 4 का इसका कितना होगा, 16 और team का कितना होगा, 9 होगया, plus यह 4 के divide by 3 हो जाए अगर minus 20 बराबर, 0 होगया, इसको मैं आगे 16 बर देता हूँ, तो देखो, इसको इससे multiply करेंगे, तो 128 divided by 9 minus 16 को 11 से करेंगे, 16 को 10 टाइम करेंगे, 160 हाएगा, और फिर एक बार और करेंगे, तो 16 और जार देंगे, 160 में तो 176 है, divide by 9, और यह plus का 4 के, minus 3, divide by 3, minus 20 बराबर, 0 होना चाहिए, तो हमें के बारे टांग को इदर लखना है, बागी सारे टांग को क्या करेंगे हम, उधर की दरफ ले जाते हैं, और यह minus 128 divided by 9 होगया, और प्लस 176 divided by 9 होगया, नीचे 1 लगा के LCM ले लेता हैं इसका, तो इसको मैं यहाँ रोग कर देता हूँ, तो 4 के डिवाइड by 3, बढ मै नस इसका इसको डिवाइड करेंगी बन तांग को इसको 128 के बन प्लस 176 करेंगी है, अब देखो यह दौनों जो कितने होगे, मीनस हें है यहां कितना धियावा है वो के डिए road है ऑने नियुग करना है उसके बार क्या प्रेस की बेडlä है अब इसको यहां सोल कर देता हूं तो 4K divided by 3, इसके पर हम आचे माइनास 44 divided by 3 के देता हैं, 3 से 3 divided होगे हैं, 4 इदा डिवाइड बहाएगा, तो यहां देख लो, इपर हमने सोल सही कहा है, यहां 3 नहीं आएगा, यहां 9 था, एक मिनट यहां कुछ गलती हुई है उमारे से, पर देख लेते हैं, इसको कुछ निस्डेक तो नहीं हुआ है, ह हमारा यह सब कुछ सही है, सारी केल्पूलिशन सही की है हमने, माइनस 20 था उदर की तरफ सवी यहां गलती हुई हमारे से तो दिखो यह जो माइनस 20 था न है यह उस अधर जाके क्या होगा प्लस का 20 हुगा यह को यह जो प्लस का वह दर जाके माइनस का हुआ था शहीं देखो और यह माइनस का थे उदर जाके ब्लस का होगा तो इसाथा यहाँ से में वापस और देते हो यहाँ चोटी सी निस्टिक होई मुझे लगा कि यह पैजले से ही माइनस 20 उदर है चलो यहां इसका इगलती को सुधा लेते हैं प्लस का वनेटी आएगा तो 180 प्लस से 76 176 कितना हो गया तो इसमा इसमें से सीवन तरहा है और इसमें से से इसमें लगे तो इसमें से इतना बचा 4K divided by 3 और इधर कितना बचा 76 divided by 3 तो 3 से 3 कर दिया 4 इधर डिवाइड में आएगा तो 76 divided by 4 इसका इसमें डिवाइड करेंगे तो कितना ही टाइम 19 टाइम डिवाइड होड़ा तो के की वेलू कितनी आएगी 19 एगी टो में स्वाले को स्रीक कर देना वापसम किया कि अमब करना तो सब्सक करना इस और उसके बार में क्या करना है यह वाले step note करना है और फिर इसका solution यहां लिखते हुए फिर इसके बार में यह वाले step करना है तो यह आप proper तरीके से note करना है वो बीज में जो गल्दी हुई थी उस वाले पार्ट को हटा देगा अब हम देखते हैं कि zero of n linear polynomial का क्या मतलब होता है उसके zeros कैसे find किये जाते है अथा अर्थ रेकिक होपत के सुनने कैसे ग्याद किये जाते है तो देखो अभी तक हम क्या कर देखे ते zero है या नहीं यह check करके देख रहे इसके लिए हम क्या करते थे उस polynomial में x की value पूट करते थे या variable की जो भी value होती थे वो पूट करते थे अगर हमारे को zero मिल जाता था उसकी value पूलिनोमेल की value तो हम बोल देते थे कि जो x की variable था वो उसकी value है वो उसका zero अथार सुनने के लाएगा वरना सुनने के नहीं होगा अब उसने क्या बोला है पूलिनोमेल दे दिया और यह प पूलिनोमेल की value कितने मिल जाए जीरो मिल जाए तो यहाँ लीनियर पूलिनोमेल दे दिया लीनियर पूलिनोमेल का standard form होती है highest power कितनी होनी चीए 1 होनी चीए तो linear आथा 3 की के लाएगा उसका coefficient जो गुनांत में हो जीरो नहीं होना चीए तो यह जीरो हो जाएगा तो इसमे जितने की numbers पढ़े हैं वह सारे real numbers दें तो इनमें से कोई भी number सकता है point वाला minus में plus में कुछ भी हो सकता है तो यहाँ देखो यह standard form TV है हमें क्या करना है इस वाले polynomial का zero find करना था सुन्यक जाद करना है तो हमें नहीं पता क्या होगा लेकिन हमें यह पता है कि सुन्यक जाद क करना है तो X की वह value बतानी है जो क्या कर दे इस वाले polynomial को zero कर दे तो हम यहां क्या करेंगे इस वाले polynomial की value को सुझ से ही क्या रख देंगे इसको यहां पूट करके देखने है यह सई भी है या जलत है यहां कि इसकी value पे हमें क्या मिला आचिक है जिनो मिलनी चीए तो देखो A multiply X की लेवर पे minus B upon A plus B A से A कट गया तो minus B plus B यह कितना होगा जीए जीडो यहां कि इस वाली value पे हमारे पूरिणो की value कितनी मिल गई जीडो मिल गई तो भोल सकते हैं कि यह क्या है इसका सुन्यक होगा यह इसका जीडो होगा तो यहां ने को एक और एक्जांपल किया है मैंने यहां नोर्य इक पोलिणोमेis टूआ तो हमारे की पीएक से कोरिणोमेल ऑूर्ट यहां से मैंक्स के वेलु मिल जाएगी औरो जिटो यहां कि वेलूमेड की इस वाले प्लिणोमेल के मतरड़ इस वाले मदक्वावत की का क्या होगा सुन्यक हूगा तो देखो, PX को हमने 0 के बराबर किया, और 2X-2 को 0 के बराबर किया, तू इधर माइनस में है, उदर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और इधर तू multiply में इधर जाके divided में हो जाएगा, दो को दो से divide करेंगा, तो 1 आएगा, याई एक्स बराबर 1 क्या है, इसक सुन्याट होगा, इसको भी नोट कर लीजे, फिर 2-3 अच्छे-च्छे क्या साथ कर लेते हैं, दो और हम एक्जांबस देखते हैं, जिससे कि हमारा ये टोपिक अच्छे से हमारे के लिए दो जाएगा, तो देखो, यहां क्या दिया रहा है, कि यही एक्स बराबर 2 जाथा अक्छेस बराबर 2 जाए। कि अंदर सब जगें पर एक्सक्राइब क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए तो दो का क्यूब कितना होचा आठ को दो से मुटिप्लाइब करेंगे 16 माइनस यहां कितना किया है देखो चार का इसक्राइब कितना होगा दो का इसक्राइब कितना होगा चार चार को पात से गुणा करेंगे माइनस का 20 होगया फिर दो को यह से गुणा किया दो एक प्लस बी बराबर कितना होगया जीरो तो देखो इंदरों पापस में सोल करते तो यह माइनस का चार होगया उतर ज कितने होनी चाहिए यहां नहीं है जिए noi हैं मतंद यहां रखेंगे यह इंद मिद्ध इस पोली द्रॉघ यहां जिए रखोगे यहां जिपना रखोगे तो इनों तो ओगे चैनल बचा दो कि यहां डर्ट तो देता जिए तो जिए बाइख अब यहां क्या बचाक बिदी तो देखो यह दोनों क्या है इस वारी कोड़ी क्या है सुन्यक दिये वे तो उने बताना है कि A और B की वेल्यू कितनी होगी कि A इसका मैंन करें ग्यों के वेल्यू किसे कोड़ी कि इसका सुल्यूशन यह लेते हैं कि X बहाँबर माइनस वन और 0 दौनों इसके कोडिनों में के जीडों है तो आम एकस बाबर 0 के उपर वेल्यू क्वाइंगे तो कितनी मिलने चाहिए चीलो मिलने चाह था सुनने मिन चा तो देखो क्या आएगा Q multiply minus 1 का Q minus 3 multiply minus 1 square plus A multiply minus 1 plus B पराबर 0 होना चीए क्यों कि फी minus 1 भी क्या है इसका X सुन्या के तो X पराबर minus 1 के उपर भी क्या हो नेचेए वेले उसकी 0 क्या नेचे सुन्या नेचे तो देखो minus 1 का Q और आयाने की विस्तम धात है तो माइनस वन आएगा तो दो को माइनस एक से गुना करेंगे माइनस का तो आगया माइनस एक का इसको आए करेंगे एक आएगा एक को तीन से गुना करेंगे माइनस का तीन आगया पिर 1 को minus A से गुना करेंगे तो minus A आगया, minus X से गुना करेंगए, एको तो minus A आगया, थो plus B बराबर 0 आगया, तो देखал, minus 2, minus 3, minus 5 उधर जाके क्या होगा, plus का बाच हो जाएगा, तो minus A plus B बराबर तितना होगा, plus का बाच, निकाल चुके हैं, पिकनी या ले है, जीरो आ ले हैं तो उसकी ले कश में करते हैं, तो यहां सै किया मिल दोने किहाना, मैंनस आप पर vet मुल है थी समें अच मुझा भांगा, तो और समें आप लोगों को समझ में भला ओगा अप लोगू लेक्चर फ्रीués तश बरें, değiş अर् आपको लेक्चर क्यें देखने में कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी और वीडियो मेरं किसे जरूर चैनौर को सबस्क्राइब जरूर करना वीडियो मेरे लाइक अगर मेरे अ Bean mosquito करना कोई भी अगर प्रोब्लम है कोई भी टोफिक अगर समझ मेरे नहीं तो कोमेंट में मुझे जबूर बताना जिससे कि मैं अगले वाले लेक्चर में कुशिस करूं कि आपका जितने भी डाउट से वह आपके के लिए कर सबूर थेंक यू